आप सभी से दिल से अनुरोध है कि हमारे चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें। विडियो को जितना हो सके अपने परिवार और दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे विडियो को लाइक करें और एक अच्छा सा कमेंट जरूर करें। हम आपके लिए रोज इतनी महनत करते हैं तो आपको हमें सपोर्ट करना चाहिए। अगर आप अपने दादा दादी और मम्मी पापा से प्यार करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें अपना प्यार और सपोर्ट दिखाएं। EPS 95 नियोंतम पेंशन को लेकर विरोध प्रदर्शन तेज, महराष्ट्र, हरियाना और जार्खंड में पेंशनर्स सरकार को पेश करेंगे बड़ी चुनौती। EPS 1995 की नियोंतम पेंशन को लेकर पेंशन भोगियों ने विरोध तेज कर दिया है। चुनावी राज्यों में मुद्दा गर्माया है, जहां नेता इसका समर्थन कर रही है। पेंशन भोगी प्रधान मंत्री मोदी से त्वरित समाधान की मांग कर रही है। करमचारी पेंशन योजना 1995, EPS 1995 की नियोंतम पेंशन को लेकर देश भर में पेंशन भोगियों का विरोध तेज हो गया है। आगामी विधान सभा चुनावों के मद्दे नजर यहां मुद्दा राजनीतिक चर्चाओं का केंद्र बनता जा रहा है। पेंशन भोगी संगठनों ने चुनावी राज्यों में अपनी आवाज को बुलंद करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी और उनकी सरकार पर दबाव बनाने की योजना तैयार की है। चुनावी समीकरण और पेंशनर्स का दबाव हाल ही में किये गए एक जन्मत सर्वेक्षन ने भाजपा के लिए महराश्ट्र, हरियाना और जार्खंड में गंभीर चुनावतियों की भविश्यवानी की है। पेंशन भोगियों के प्रमुख नेता कमांडर अशोक राउत और उनकी टीम ने इसे अपने संघर्ष का परिणाम बताया है। महराश्ट्र में विभिन राजनीतिक दलों के नेताओं ने अपने चुनावी भाषणों में इस मुद्दे को प्रमुखता से उठाया है। प्रती आक्रोश। वेधनशील रुख अपनाया है और EPA's 95 पेंशन भूगियों को देश पर बोज समझा जा रहा है। पेंशन भूगियों की ओर से उठाई गई आवाज को कई राजनीतिक नेताओं का समर्थन मिल रहा है। सुप्रिया सुले जैसे नेताओं ने इस मुद्दे को राष्ट्रिय स्तर पर उठा कर इसे एक महत्वपूर्ण चुनावी विशय बना दिया है। इसके साथ ही पेंशन भूगी नेताओं ने भी अपने संघर्ष को और तेश कर दिया है ताकि सरकार उनके मुद्दों को हल करने के लिए मजबूर हो। कर्मचारी पेंशन योजना 1995 की नियोंतम पेंशन का मुद्दा अब सिर्फ आर्थिक समस्या नहीं रहा, बलकि यह एक राजनीतिक मुद्दा बन गया है। आने वाले चुनावों में यह देखने लायक होगा कि कैसे पेंशन भोगियों का यह आंदोलन सरकार की नीतियों और चुनावी समीकरणों को प्रभावित करता है। पेंशना 1995 के अंतरगत आने वाले पेंशन भोगियों ने अपनी मिनिममम पेंशन 1000 रुपए से बढ़ा कर 7500 रुपए प्रती माह करने की मांग को लेकर एक जोड़दार आंदोलन शुरू किया है। इस आंदोलन का नेतरित्व नैशनल एजीटेशन कमिटी द्वारा किया जा रहा है। EPA's 95 पेंशनर्स को मिली बहुत बड़ी खबर न्योंतम पेंशन को लेकर संसद में मिला बड़ा तोहफा देंखे अपडेट जिसने दिल्ली में अपना डेरा डाल दिया है। तो चलिए आप सभी को बताते हैं कि न्योंतम पेंशन को लेकर संसद में क्या बड़ा तोहफा मिला है। आए जानते हैं इस बारे में विस्तार से जानकारी। कर्मचारी भविशन निधी संगठन के अधिकारियों और NAC प्रतिनिधियों के बीच हाल ही में दिल्ली में व्यापक चर्चाए हुई। जिसमें मिनिममम पेंशन बढ़ाने, उच्च पेंशन लाभों और मेडिकल सुविधाओं पर जोड दिया गया है। NAC के राष्ट्रिय अध्यक्ष, कमांडर अशोक राउत और राष्ट्रिय महासचिव ने कर्मचारी भविशन निधी संगठन के सीनियर अधिकारियों के साथ महत्वपूर्ण मुद्दों पर बातचीत की हैं। पेंशन फंड प्रमुख मांगे और प्रतिक्रिया पेंशन भोगियों की प्रमुख मांगे मिनिममम पेंशन में वृद्धी, महंगाई भत्ता और व्यापक मेडिकल सुविधाएं शामिल हैं। इन मांगों के प्रती कर्मचारी भविशन निधी संगठन की प्रतिक्रिया सकारात्मक रही है। और चर्चा के दौरान इन मुद्धों को प्रात्मिक्ता दी गई है। इस प्रदर्शन ने न केवल सरकार बलकि समूचे देश का ध्यान इन मुद्धों की और आकर्शित किया है। Employees Provident Fund Organization आगे की रा। NAC और कर्मचारी भविशन निधी संगठन के बीच निरंतर समवाद और चर्चाओं का आयोजन जारी है। पेंशन भोगियों की उचित मांगों को मनजूरी देने के लिए सरकार और संगठन दोनों ही प्रयासर्थ है। इसके साथ ही व्यापक चिकित्सा सुविधाएं और उचित महंगाई भत्ता प्रदान करने की दिशा में भी काम किया जा रहा है। जिससे पेंशन भोगियों की जीवन गुणवत्ता में सुधार हो सके। फिर भढ़के EPS 95 पेंशन भोगी। सिर्फ आश्वासन नहीं अब चाहिए पूरी पेंशन जन्वरी में किया था विरोध फिर भढ़के EPS 95 पेंशन भोगी। कर्मचारी पेंशन योजना, Employee Pension Scheme, 1995 के तहट पेंशन पाने वाले सेवानिवरित कर्मचारियों ने शुक्रवार 12 जन्वरी 2024 को देश भर में EPFO के 110 दफ्तरों के बाहर विरोध प्रदर्शन किया था। फिर भढ़के EPS 95 पेंशन भोगी। इन EPS 95 पेंशन भोगियों ने EPFO से महंगाई भत्ते के साथ कम से कम 7,500 रुपए मासिक पेंशन की मांग को लेकर प्रदर्शन किया था। फिलहाल EPS 95 योजना के तहट नियूंतम मासिक पेंशन एक हजार रुपए है। EPFO 1 सितंबर 2014 से पात्र पेंशन भोगियों को इसका भुकतान कर रहा है। EPS 95 योजना का संचालन EPFO करता है। EPS 95 योजना के तहट देश भर में करीब 78 लाक पेंशन भोगी आते हैं। पेंशन भोगियों ने मासिक नियूंतम राशी बढ़ाने की मांग को लेकर देश भर में 110 EPFO दफतरों पर विरोध प्रदर्शन किया है। उन्होंने नियूंतम पेंशन बढ़ाने के मामले में श्रम मंत्राले और EPFO की उदासीनता के विरोध में केंद्रिय श्रम मंत्री को ग्यापन भी सौपा है। EPAS 95 समिती के राश्ट्रिय अध्यक्ष भी हुए थे शामिल। आंदोलन समिती के एक बयान के अनुसार, आंदोलन समिती के राश्ट्रिय अध्यक्ष कमांडर अशोक राउत और राश्ट्रिय महासचिव विरेंद्र सिंग राजावत के नेत्रित्व में दिल्ली के भीकाजी कामा प्ले स्थित EPFO कार्यालय पर प्रदर्शन किया गया। और उसके जीवन साथी के लिए मुफ्त चिकित्सा सुविधा की मांग को लेकर आंदोलन कर रहे हैं। पर बार आश्वासन के बावजूद EPFO इस बारे में गंभीर नहीं है। इस जनवरी से फिर से क्रमिक अंशन शुरू किया जाएगा, जो मांगे पूरी होने तक जारी रहेगा। करमचारी पेंशन योजना के तहट आने वाले करमचारियों के मूल वेतन का 12% हिस्सा भविशन निधी में जाता है। जबकि नियोकता के 12% हिस्से में से 8.33% हिस्सा करमचारी पेंशन योजना, Employee Pension Scheme में जमा होता है। इसके अलावा सरकार भी EPS Pension Fund में 1.16% का योगदान देती है।